गनित के सूत्रों और नियमों में बीजिय व्यन्जकों का प्रयोग करना उदाहरन आज हम देखेंगे गनित के सूत्रों और नियमों यानि Formulas and Rules of Math में बीजिय व्यन्जकों यानि Algebraic Expressions के प्रयोग से समबंधित उदाहरन अब तक हमने गनितिय सूत्रों और नियमों के बारे में जाना इस वीडियो में हम उदाहरनों की मदद से इन्हें और अच्छे से समझेंगे उदाहरन एक यदि एक आयत का क्षित्रफल 20 सेंटीमीटर वर्ग है और उसकी लंबाई 5 सेंटीमीटर है तो उसकी चौड़ाई कितनी होगी? आईए इसे मिलकर हल करते हैं आयत के क्षित्रफल का सूत्र होता है लंबाई गुना चौड़ाई अगर बीजिय व्यन्जक के माध्यम से लिखा जाए तो एक आयत का क्षित्रफल होगा एल गुना बी जिसमें एल लंबाई और बी चौड़ाई को दर्शाता है हमें दिया गया है कि इस आयत का क्षित्रफल 20 सेंटीमीटर वर्ग है और इसकी लंबाई 5 सेंटीमीटर है अब हम इन मानों को आयत के क्षित्रफल के सूत्र में रखते हैं जैसा कि हमने अभी देखा कि आयत का क्षित्रफल होता है अर्थात 20 बराबर 5 गुना बी होगा अब हमें मिलेगा 20 बराबर 5 बी अब हम दोनों पक्षों को 5 से भाग करेंगे 20 बटा 5 बराबर 5 बटा 5 जिससे हमें मिलेगा 4 बराबर बी अतह इस आयत की चोड़ाई 4 सेंटीमीटर होगी आये अब संख्या प्रती रूप से संबंधित एक उदारन देखें दिये गए M की आकरती के बढ़ते क्रम को ध्यान से देखिए और उसे संख्या प्रती रूप में दर्शाइए यहां M आकरती के दिये प्रती रूप में पहली आकरती में 4 तीलियां है परन्तु हर बढ़ती आकरती से 3-3 तीलियां जोड़ी जा रही है जैसा कि हम देख सकते हैं कि पहले M में बाकियों की तुलना में एक तीली ज्यादा है दिये गए M की आकरती के बढ़ते क्रम का संख्या प्रती रूप बनाने के लिए हम माचिस की तीलियों की संख्या को एक पद माने तो हम देख सकते हैं कि पहली आकरती में 4, दूसरी में 7, तीसरी में 10 और चौथी में 13 तीलियों का प्रयोग हुआ है इन्हें हम निम्न प्रकार से भी दर्शा सकते हैं चार बराबर एक जमा तीन गुणा एक साथ बराबर एक जमा तीन गुणा दो दस बराबर एक जमा तीन गुणा तीन तेरह बराबर एक जमा तीन गुणा चार ऐसी ही N के स्थान के लिए व्यनजग होगा एक जमा तीन गुना N बराबर एक जमा तीन N यहाँ N, M की कुल आकृतियों की संख्या को दर्शाता है हम इस व्यन्जक की सहायता से M की N आकृतियों को बनाने के लिए आवश्यक कुल तीलियों की संख्या का पता लगा सकते हैं M आकरिती के इस प्रतिरूप का संख्या प्रतिरूप होगा 4, 7, 10, 13 इसी प्रकार एक जमा तीन N जहां पहला पद 4, दूसरा पद 7, तीसरा पद 10, चौथा पद 13 है और इसी प्रकार N वा पद होगा एक जमा तीन N कई बार हम M की दो आकरितियां देखकर तीलियों की संख्या 4 जमा 3 के बजाए 4 जमा 4 समझ लेते हैं और इसी तरह बढ़ते क्रम में गलती करते रहते हैं जिससे हमारा गलत संख्या प्रतिरूप बन जाता है आज हमने देखे गनित के सूत्रों और नियमों में बीजिय व्यन जकों के प्रयोग से संबंधित उतारन अगली वीडियो में हम इनसे संबंधित कुछ मिथ्या धारनाई देखेंगे धन्यवाद